नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। भोजपुरी के सुपरस्टार pawan singh और उनकी पत्नी jyoti singh पिछले कुछ समय से अपनी निजी जिंदगी को लेकर काफी सुर्खियों में रहे। दोनों ने एक दूसरे पर लगातार कई गंभीर आरोप लगाए। हालांकि अब दोनों का जो रिश्ता है वो ठीक होने के कगार पर था। दोनों की मुलाकात भी हो चुकी थी। हालांकि अब इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है। जी हां, आपको बता दें कि pawan singh की बेटी है ऐसा दावा किया जा रहा है और वो 21 वर्षीय है। हालांकि इस बात में कितनी सच्चाई है हम इस सेशन में जानेंगे इस पर विस्तार से। इस वक्त हमारे दो सहयोगी विकास और मधुबाला हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम विकास से सवाल करेंगे। pawan singh और jyoti singh दोनों पिछले काफी समय से सुर्खियों में रहे हैं। दोनों का रिश्ता एक तरह से टूटने के कगार पर था। हालांकि अब उसी बीच दोनों का रिश्ता, दोनों के बीच जो भी अनबन थी वो सब कुछ ठीक हो रहा था। दोनों की मुलाकात हो चुकी थी। अब इसी बीच अब एक बेटी का चैप्टर फिर से ओपन हो गया है। तो इस पे आपको क्या लगता है कि इससे दोनों का जो रिश्ता बन रहा था वो फिर से टूटने के कगार पर तो नहीं पहुंच गया?
देखिए, हम आपको बता दें स्वाति कि जिस तरीके से तमाम जो लोग थे वो pawan singh और jyoti singh का जो मैटर था उनका घर बसता हुआ देखना चाहते थे, तो वहीं पे जो pawan singh के विरोध करने वाले थे वो चाहते थे कि pawan singh का घर कभी ना बसे, pawan singh इसी तरीके से रह जाए।
कभी
लेकिन जिस तरीके से एक तरफ वीना मानवी का हम बात करें या एक तरफ बबीता मिश्रा का बात करें, वीना मानवी मुंबई जाती है, pawan singh को मनाने का दौर शुरू होता है, तो बबीता मिश्रा जो है वो Jyoti को मनाने का सिलसिला शुरू करते हैं और इसमें बबीता मिश्रा सफल भी होती है।
बबीता मिश्रा वो
बबीता मिश्रा, हम आपको बता दें कि हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारे एक इंटरव्यू में बबीता मिश्रा बड़ा खुलासा करती है और कहती है कि हमने pawan singh के आंखों में Jyoti के लिए प्यार देखा और सच्चाई देखा। तो लेकिन इस वक्त इस पर अभी तक एक भी तस्वीर निकलकर सामने नहीं आया है बैठक का, लेकिन हमारे सूत्र बताते हैं कि सब कुछ हो चुका है, घर बसने ही वाला था, लेकिन उसी बीच में अब ये नया मैटर आ गया कि उनकी बेटी है। आखिरकार ऐसे तरीके से जो खबर चला रहे हैं वो कहाँ से चला रहे हैं, कौन से सूत्र बता रहे हैं, ये तमाम उनको बताना चाहिए। लेकिन pawan singh को बदनाम क्यों किया जा रहा है, और बड़ा सवाल है।
ये बड़ा सवाल है।
और उनकी बेटी है, अगर हम भी एक मिनट के लिए मानते हैं कि ठीक है उनकी बेटी है, तो इतने सालों से थी कहाँ?
ठीक है, हाँ,
हाँ, अरे 4 साल की होती, 5 साल की होती तो समझ में आता। 21 साल की बेटी बताया जा रहा है, तो 21 साल की बेटी आखिरकार इतने सालों से थी कहाँ, कहाँ रह रही थी, किसके साथ रह रही थी, जो अब pawan singh के साथ आई है, अचानक से सामने आई है।
21 साल, ये बड़ा सवाल है। और अब अचानक
तो हम आपको बता दें कि pawan singh की अगर बेटी है तो ठीक है, है, हाँ, तो अभी ही क्यों लाया जा रहा है जब चुनाव का सिलसिला चल रहा है, सामने चुनाव है, pawan singh टिकट पाना चाहते हैं, लगातार मीडिया चैनलों में इंटरव्यू दे रहे हैं और वो बता रहे हैं कि वो चुनाव जीत के क्या-क्या लोगों के लिए काम करेंगे, तो उनका छवि खराब करने का कोशिश कौन कर रहा है, ये भी जानने की जरूरत है।
बिल्कुल करना
और ये कोशिश कौन कर रहा है, एक इंटरव्यू आता है, एक इंटरव्यू में pawan singh के सबसे करीबी लोग ही होते हैं जो इस बात पर खुलासा करते हैं कि वो लड़की कौन है। हम आपको ये भी बताएंगे कि वो लड़की कौन है, वो लड़का कौन है और किस हैसियत से वो लड़की pawan singh को पापा बोलती है।
खुद को पापा बोल रही है और खुद को उनकी बेटी बता रही हूँ।
ठीक है, पापा बोलती है, चाचा बोलती है, जो भी बोलती है, पापा अगर बोल ही बोलती ही है या रील बन रहा है तो इसमें गलत क्या है?
तो मेरा यही सेम सवाल आपसे भी है कि पवन Jyoti को लेकर जो खबर आ रही है कि अब दोनों के बीच सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन इसी बीच अब बेटी का एंट्री हो गया है कि pawan singh की एक बेटी है जो 21 वर्षीय है, तो आपको क्या लगता है पवन Jyoti का ये जो रिश्ता बन रहा था ये बनते बनते फिर से बिगड़ जाएगा?
देखिए, pawan singh को सब लोग जानता है कि वो भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार हैं।
बिल्कुल।
तो pawan singh और jyoti singh का हाल ही में देखा गया कि लखनऊ में दोनों का सब कुछ बबीता मिश्रा जी ने ठीक किया और वही आज आज वीडियो में आ रहा है कि एक उनकी बेटी है। देखिए, मेरा मानना है कि उनको टिकट मिल रहा है, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि उनको कहाँ से टिकट मिल रहा है, कौन से पार्टी टिकट उन्हें दे रही है।
कौन सी पार्टी टिकट दे रही है?
लेकिन देखिए, कहीं ना कहीं इसमें किसी का हाथ है उनको बदनाम करने का।
जानबूझ के फंसाया जा रहा है,
बहुत लोग उन्हें पसंद भी करते हैं और बहुत लोग उन्हें नापसंद भी करते हैं।
नापसंद भी करते हैं। अच्छा विकास, ये जो बेटी का भी जो चैप्टर खुला है pawan singh का कि बेटी है, तो आपको क्या लगे, एक तरफ लोकसभा चुनाव है, एक तरफ Jyoti है जिनसे अब pawan singh का ऐसा दावा किया जा रहा है कि सब कुछ ठीक होने वाला है, लेकिन अब इसी बीच जो बेटी ने एंट्री लिया है तो इससे pawan singh की मुश्किलें कितना बढ़ने वाली है?
बिल्कुल। देखिए, बेटी का एंट्री, आखिरकार बेटी एंट्री कहाँ से लेती है, पहले ये लोगों को जानने का ज़्यादा ज़रूरत है।
बिल्कुल।
हम आपको बता दें कि pawan singh एक ऐसे धाकड़ और एक ऐसे, अ, powerstar हैं कि उन्हें किसी से फर्क नहीं पड़ता, वो किसी से डरने वाले नहीं है। अगर उन्हें चुनाव लड़ना है तो लड़ेंगे, चाहे वो निर्दलीय ही क्यों ना उतर जाए मैदान में, वो दिखाएंगे चुनाव लड़के लोगों को, क्योंकि वो साफ ठान चुके हैं कि हाँ हमको चुनाव लड़ना है।
लड़ना है।
अब उनकी बेटी का एंट्री कहाँ से होता है, तो बेटी का एंट्री होता है वैलेंटाइन डे के दिन। वैलेंटाइन डे के दिन एक तस्वीर निकलकर सामने आता है जिसमें pawan singh के साथ एक लड़की दिखती है और pawan singh उससे चॉकलेट खिला रहे हैं। pawan singh का वो पैर छू कर आशीर्वाद ले रही है लड़की। अब बताया जा रहा है कि जो उसमें गाना बज रहा है वो सॉन्ग है पापा का। लड़की pawan singh को पापा कह रही है, ठीक है, पापा कह रही है। आप पहले जानिए तो सही कि वो लड़की कौन है। हम आपको बता दें कि वो लड़की श्वेता झा है।
बिल्कुल।
श्वेता झा कौन है? अब श्वेता झा pawan singh के साथ हमेशा से रहती है। अब हम आपको बता दें कि श्वेता झा जो है वो pawan singh की टीम की एक मेंबर है और वो pawan singh के साथ कंधों से कंधा मिलाकर हमेशा से चलती है। और श्वेता झा वही लड़की है प्रियांशु राज जो है उनकी गर्लफ्रेंड। अब प्रियांशु राज से आप सबको ही समझ गए होंगे कि प्रियांशु राज कौन है। प्रियांशु राज के लिए हमें बताने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनका इतना ज़्यादा स्टेज शो आता है pawan singh के साथ में, या वो अकेले भी स्टेज शो करते हैं, तो उनकी गर्लफ्रेंड है। अब प्रियांशु राज pawan singh को क्या कहते हैं? चाचा, पापा।
Pawan Singh प्रियांशु राज को कई बार स्टेज पर बोल चुके हैं कि ये मेरा बेटा है, तो ठीक है, उनकी गर्लफ्रेंड है, अगर उनकी गर्लफ्रेंड होकर वो pawan singh को पापा बोल दी तो क्या गलत बोल दी?
अच्छा, तो इस नाते श्वेता झा जो है वो pawan singh को पापा बोल रही हैं,
हाँ, पापा बोलती है क्योंकि वो प्रियांशु राज की गर्लफ्रेंड है और प्रियांशु राज को pawan singh अपना बेटा की तरह मानते हैं, तो अगर वो भी पापा बोल दी, वीडियो बना ली, तो इसमें गलत क्या है?
उनकी गर्लफ्रेंड है, बेटा मानते हैं।
हाँ, अब दिक्कत ये है कि ये उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है जो लोग ये चाहते हैं कि pawan singh और jyoti singh का घर कभी ना बसे। दिक्कत ये है कि जो लोग चाहते हैं कि pawan singh हमेशा इसी तरीके से बदनाम रहे। दिक्कत ये है कि जो लोग ये देख रहे हैं कि pawan singh का छवि जो है वो ठीक हो रहा है, तो उसे ठीक ना होने दे, तुरंत रोके। अब रोकने का एक सिलसिला है कि ठीक है भाई, अब इस पे आरोप लगा दो कि ये लड़की उनकी है, ये बेटी उनकी है। आखिरकार चल क्या रहा है भोजपुरी में?
अच्छा, आपने शुरुआत में दो नाम का जिक्र किया था, पहला वीणा मानवी और जो दूसरा नाम है वह है बबीता मिश्रा का।
बिल्कुल।
आपने बोला कि इन दोनों का इस मामले में अहम योगदान रहा है, तो मेरा सवाल आपसे ये है कि वीणा मानवी जो कि pawan singh की समर्थक है, उनको सपोर्ट करती हैं, दूसरी ओर जो बबीता मिश्रा है वो pawan singh की पत्नी जो jyoti singh है उनका सपोर्ट करती हैं, तो आपको क्या लगता है इन दोनों की वजह से पवन ज्योति पास आ रहे हैं या फिर इन दोनों की वजह से उनकी मुश्किलें और बढ़ सकती हैं, या फिर कहीं ना कहीं उनके बीच जो और दूरी बढ़ती चली गई खबरों की वजह से, एक दूसरे पर ये लोग लगातार आरोप प्रत्यारोप लगाते रहे, तो कहीं ना कहीं उसके लिए ये दोनों ही तो जिम्मेवार नहीं है।
बिल्कुल। देखिए स्वाति, हम आपको बता दें कि जिस तरीके से दो बहन, एक तरफ ज्योति बबीता मिश्रा को बहन बोलते हैं, pawan singh वीणा मानवी को बहन बोलते हैं, दीदी बोलते हैं, दोनों तरफ बहन ही है। pawan singh को समझाने का तरीका वीणा मानवी का अपना है, वो pawan singh को समझाकर एक टेबल पर लाने का कोशिश कर रही है। बबीता मिश्रा ज्योति को समझाकर एक टेबल पर लाने का कोशिश कर रही है कि जो मैटर कोर्ट में चल रहा है उस मामले को आइए एक टेबल पर बैठिए और खत्म कीजिए, ये जो विवाद चल रहा है इस विवाद को खत्म कीजिए। अब दोनों अपने अपने तरीका से लगे हुए हैं। हालांकि वीणा मानवी लास्ट में कह दी कि हम हार गए, हम नहीं कर पाए।
अच्छा, अगर वो लोग सुलझाना ही चाहते थे तो ये जो उनका निजी ज़िंदगी था तो उसको इतना बाहर जो आया, कई तरह के बात जो थी जो अभी तक किसी को नहीं पता था वो भी इस माध्यम से बाहर निकल कर आई, तो यदि वो सच में इस चीज़ को ख़त्म करना चाहते थे, वो चाहती थी कि हाँ दोनों मिल जाए, दोनों एक साथ रहें, तो वो आपस में भी तो बैठ के बातचीत करवा सकती थी।
बिल्कुल। देखिए, मामला कहाँ से बिगड़ता है? मामला वहाँ से बिगड़ता है जब jyoti singh एक इंटरव्यू देती है, एक पोर्टल चैनल को इंटरव्यू देती है यूपी में, एक दीवार के पास में खड़े होकर, और बहुत कुछ pawan singh पर आरोप लगाती है और pawan singh कोर्ट जाते हैं, आरा कोर्ट में उनकी पेशी होती है।
जहां पर pawan singh कोर्ट के अंदर बयान करते हैं Jyoti के लिए कि उनका किसी और के साथ नाजायज ताल्लुकात रह चुके हैं, वो पहले से जब हमारा उनका शादी हुआ था तो उनके पेट में गोलियों के दाग हैं। ये तमाम आरोप pawan singh कोर्ट के अंदर लगाते हैं, कोर्ट के अंदर जज के सामने वो अपना बयान करते हैं।
वो तो
लेकिन ये बात लीक हो जाता है मीडिया में, मीडिया में लीक होते ही jyoti singh सामने आती है, कई चैनलों पर लगातार इंटरव्यू देने लगती है और pawan singh के बारे में बड़ा-बड़ा खुलासा करने लगती है। मामला वहां से बिगड़ता है, मामला वहीं से बिगड़ने का शुरुआत होता है और ये इतना ज़्यादा शुरुआत हो जाता है और Jyoti जो है वो इतना ज़्यादा इंटरव्यू देने लगती है कि वो भूल गई कि मेरे को घर बसाना है कि घर तोड़ना है।
अच्छा, ये जो बाप और बेटी का जो अभी खबर है ये कहाँ से लीक हुआ, ये कहाँ से निकल कर सामने अचानक जो प्रियांशु राज है उनकी गर्लफ्रेंड pawan singh को पापा बोलती है, तो ये अभी कैसे खबर आई?
देखिए, आ, जो, आ, प्रियांशु राज की जो गर्लफ्रेंड है श्वेता झा, वो करती है कि pawan singh के साथ एक रील बनाती है। रील बनाने के बाद वो अपने इंस्टा पर डालती है जिसमें एक म्यूजिक बजता है कि मेरे पापा मेरे पापा।
पापा,
हाँ, अब उसके बाद pawan singh और jyoti singh का इस वक्त ऐसा मैटर बना हुआ है कि तमाम जो लोग हैं वो नज़र बनाए हुए हैं कि कोई नया रील आ जाए, कुछ आ जाए, जैसे नया अपडेट मिल जाए।
कुछ नया अपडेट मिल जाए,
जैसे ही ये गाना मिलता है, होता है ना कि बिना कुछ समझे बिना कुछ जाने भौंक दो, लोग भौंक दिए कि पवन साल, pawan singh की बेटी है, 21 साल की है, pawan singh की बेटी है, 21 साल की है, और बदनाम करने का यहाँ से सिलसिला शुरू हो जाता है pawan singh को।
शुरू होता है। तो कहीं ना कहीं जानबूझकर सोशल मीडिया के जरिए भोजपुरी के जो powerstar हैं, सुपरस्टार हैं pawan singh, उनकी छवि को धूमिल करने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, सोशल मीडिया में इतना दम है कि वो चाहे तो किसी को हीरो बना दे, चाहे तो किसी को जीरो बना दे।
किसी को जीरो बना दे।
हाँ, और यही कारण है कि सोशल मीडिया पर तमाम जो लोग हैं एक्टिव रहते हैं। और वैसे में pawan singh को जिस तरीके से इस वक्त सोशल मीडिया पर बदनाम किया जा रहा है और साफ तौर पे कहा जा रहा है कि उनकी 21 साल की बेटी है, उनका 21 साल का एक बच्चा है, सामने आ गया है। और ये कब, जब Jyoti और pawan singh का मैटर अब खत्म होता हुआ नजर आ रहा है, घर बसता हुआ नजर आ रहा है, दोनों एक होने पर लगे हुए हैं, तब तो आखिरकार ये अफवाह किसने फैलाया?
आपको क्या लगता है जो सोशल मीडिया पे pawan singh को लेकर या उनकी पत्नी को लेकर कई तरह की खबरें आती है, कोई pawan singh के पक्ष में होता है, कोई jyoti singh के पक्ष में होता है, अभी ये जो बेटी वाला चैप्टर आया, इस पर आपको क्या लगता है कि जानबूझकर pawan singh का जो छवि है उसको खराब करने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, सबसे पहली बात कि बिना जाने, बिना परखे और बिना समझे आप किसी पे गलत आरोप नहीं लगा सकते हैं। और जो अभी pawan singh पे लगाया जा रहा है वो एक गलत ही आरोप है कि, कि अगर उनकी बेटी रहती तो पहली शादी जब वो नीलम से किए थे तो उसी टाइम पर्दाफाश हो सकता था।
बिल्कुल।
दूसरी शादी जब उन्होंने Jyoti से किया तो उस टाइम भी पर्दाफाश नहीं हुआ। आखिर अभी क्यों? क्योंकि अभी सब लोग देख रहा है कि pawan singh को टिकट मिलने वाली है, वो खड़े होने वाले हैं, वो Jyoti से मिल चुके हैं, इसमें पूरा हाथ है बबीता मिश्रा जी का। तो बबीता मिश्रा जी वो दोनों को जब मिलवा चुकी हैं तो कल ही ये वीडियो क्यों वायरल हुआ? क्योंकि pawan singh पूरी तरीके से बदनाम हो जाए। और मेरा ये कहना है कि देखिए, जब वो दोनों मिल रहे हैं तो उनको बदनाम ना किया जाए, वो दोनों को मिलने दे।
आपको क्या लगता है अगर वो दोनों मिल रहे हैं, Pawan Singh और उनकी पत्नी के बीच जो भी अनबन है वो खत्म हो रहा है, तो कहीं ना कहीं अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो ये नहीं चाहते हैं?
बिल्कुल नहीं चाहते हैं तब ना Pawan Singh को फिर से बदनाम किया जा रहा है, क्योंकि पता है कि Jyoti अभी भी इस कंडीशन में है कि अगर Pawan Singh थोड़ा सा भी लगे कि Jyoti का बात नहीं माना तो Jyoti तुरंत बैक हो जाएगी। तो इसीलिए ना बदनाम किया जा रहा है कि उनका छवि को लेकर Jyoti हमेशा से चिंतित रही है, चाहे aksharasingh के साथ हो चाहे और किसी के साथ हो, उसको लेकर Jyoti हमेशा से चिंतित है। Jyoti हमेशा क्यों बोल रही है कि मेरे पति को मेरे साथ नहीं बल्कि और किसी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात है, उनके साथ रिलेशन में है, मैं ये नहीं चाहती।
बिल्कुल सही है,
और अब बेटी को ही आप आगे कर दोगे तो Jyoti तो भाग जाएगी, बिगड़ जाएगा।
बनता हुआ बात बिगड़ जाएगा,
और लोग यही चाहते हैं कि घर ना बसे तो भाई एक बेटी को ले ले आके कुदा दो, चाहे वो किसी और की।
क्योंकि ये साल Pawan Singh के लिए बहुत खास होने वाला है।
बहुत बहुत खास है, सामने 2024 का चुनाव है और Pawan Singh चुनाव में ताल ठोकना चाहते हैं और बेटी को ला दोगे, मामला घर बसेगा नहीं, तो फिर से वही होगा कि उनका छवि खराब है, वो महिला उत्पीड़न करते हैं, तमाम ऐसे मुद्दे उठेंगे, Pawan Singh को चुनाव में घेरा जाएगा।
तो जैसा कि आपने सुना कि भोजपुरी के सुपरस्टार Pawan Singh को लेकर जो खबर आई थी कि Pawan Singh की एक बेटी है जो 21 वर्षीय है, हालांकि ये बात अब तक किसी को पता नहीं था, लेकिन ये महज अफवाह है क्योंकि जो प्रियांशु राज हैं, उनकी जो गर्लफ्रेंड है श्वेता झा, प्रियांशु राज Pawan Singh को पापा बुलाते हैं और उस नाते उनकी गर्लफ्रेंड भी Pawan Singh को पापा बुलाती हैं। तो ये एक महज अफवाह है, इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। और Jyoti और Pawan Singh एक साथ होते हैं, ये देखना दिलचस्प रहेगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।